सुप्रभात बच्चों, आज हम हिंदी की क्लास में एक नया अक्षर सीखेंगे, जो है अंग से अंगूर। और मैम आपको अंग से अंगूर की एक कविता सुनाएँगी तो सब मैम के साथ बोलेंगे। अंग से होता है अंगूर, मीठे रस से ये भरपूर। अंग से होता है अंगूर, मीठे रस से ये भरपूर। मोटे मोटे प्यारे प्यारे रस से भरे हैं सारे अंगूर। अंग से होता है अंगूर, मीठे रस से ये भरपूर। तो आज हम कौन सा अक्षर सीखेंगे? अंग से अंगूर। और अब मैम आपको कुछ और चीज़ें दिखाएँगी जो अंग अक्षर से शुरू होती है। तो सबसे पहले हमने क्या सीखा है? अंग से अंगूर। अब देखेंगे अंग से अंक, अंग से अंक, अंग से अंगूठी, अंग से अंगूठी, अंग से अंडे, अंग से अंडे। तो आज हमने सीखा अंग अक्षर। और अब हम अंग अक्षर को अपनी हिंदी की नोटबुक में लिखेंगे। तो चलो बच्चों, अंग अक्षर को अपनी हिंदी नोटबुक में लिखते हैं। पेरेंट्स, जब आप बच्चों को अंग अक्षर हिंदी नोटबुक में ट्रेस करवाएँ तो उन्हें इस तरह बीच की तीन लाइनों में डॉट्स मार्क करके दे दीजिएगा, ताकि वो इसको आसानी से लिख सकें। तो बच्चों, ये क्या है? अंग से अंगूर। और अंग से अंगूर को कैसे ट्रेस करना है? सबसे पहले हम यहाँ एक कर्व बनाएँगे ऐसे, जैसे हम अ से अनार में बनाते थे। फिर हम एक और कर्व बनाएँगे इस तरह। अब हम यहाँ से एक स्लीपिंग लाइन बनाएँगे और फिर हम ऊपर से एक स्टैंडिंग लाइन बनाते हुए इसको अ से अनार की तरह लिख देंगे। और अ से अनार लिखने के बाद आपको ऊपर एक इस तरह से बिंदी लगानी है। ये बन गया अंग से अंगूर। जब अ से अनार पे ये बिंदी आ जाती है तो वो बन जाता है अंग से अंगूर। तो अब इसे फिर से ट्रेस करते हैं।
सबसे पहले हम एक ऐसे कर्व बनाएँगे। बिना पेंसिल उठाए एक और कर्व बनाना है। फिर एक स्लीपिंग लाइन लगानी है और एक स्टैंडिंग लाइन बना के अ अनार लिख देना है। और अब इसके ऊपर यहाँ एक बिंदी लगानी है। ये बन गया अंग से अंगूर। इसे फिर से ट्रेस करें। पहले एक कर्व, फिर एक और कर्व, अब एक स्लीपिंग लाइन, एक स्टैंडिंग लाइन और ऊपर एक बिंदी, अंग से अंगूर। अब आप अंग अक्षर इस तरह अपनी नोटबुक में लिखिए और इस अंग से अंगूर में रंग भर के मैम को अपने क्लास वर्क की फ़ोटोज़ भेज दीजिए। Okay children, bye bye.